Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
यहाँ पर दोस्तों मैंने देखिए चावल लिए हुए हैं, ये 160 ग्राम के लगभग रेगुलर राइस है, इसे मैंने धोकर रखा हुआ है। साथ ही आधा कटोरी मटर है, एक बड़े साइज़ का टमाटर है, हरी मिर्च है, आलू और प्याज है, जो बेसिक सब्जियां होती हैं। आप इसमें गोभी वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं ये आलू मटर की ही बना रही हूँ। तो pressure cooker है यहाँ पर, इसे हम घी में बनाएंगे, तेल में नहीं बनाएंगे, लेकिन अगर आप चाहें तो तेल में भी बना सकते हैं, बट घी वाली ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो एक टेबल स्पून हमने इसमें घी डाल दिया है कुकर में, और घी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच जीरा। जीरा इसमें मस्ट है, यानी डालना ही डालना है, और काफ़ी अच्छे से इसे जीरा को पकाना है। अब यहाँ देख रहे हैं अदरक है, तो अदरक का मैं लगभग एक इंच के जितना टुकड़ा जो है इसका घिस दूंगी। ये बहुत ही कमाल का फ्लेवर देता है। साथ ही साथ अगर आप इसे ऑलिव ऑयल के साथ में बना लें तो आपकी ये वेट लॉस तहरी ही हो जाएगी एक तरह से। इसे भी हालांकि आप वेट लॉस में खा सकते हैं, यानी कि वज़न घटाने के लिए डिनर और लंच में आप इसे ले सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर बहुत कम ही घी डाला हुआ है। और अब मैंने यहाँ पर थोड़ा हरी मिर्च भी डाल दी थी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं अदरक को भूनने के बाद में। और इसके बाद हमने यहाँ एक मीडियम साइज़ का प्याज डाल दिया है। प्याज को हम भून लेंगे, प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बस ये सॉफ्ट हो जाए, थोड़ी थोड़ी पिंक हो जाए, बस उतना ही रखेंगे। अब इसी के साथ साथ हम यहाँ आलू डाल देंगे जो हमने काट करके रखे हुए हैं। अगर आप वेट लॉस वगैरह कर रहे हैं तो थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हैं आलू को। और अब इसे हम थोड़ा सा बिल्कुल भून लेंगे इसी घी में और प्याज वगैरह में। इसके साथ ही साथ यहाँ मटर भी डाल लेते हैं। ताज़ा मटर तो अभी अवेलेबल यानी कि मिल जा रहा है मार्केट में, फ्रोजन है तो आप उसे ले सकते हैं। तो मटर मैंने यहाँ आधा कटोरी के लगभग लिया है और लगभग एक कटोरी के जितनी आलू ली हुई थी। इन्हें अच्छे से एक से डेढ़ मिनट के लिए हम मिक्स कर लेंगे, घी में फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम टू हाई रख सकते हैं आप। अब हम यहाँ पर डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मिर्च पाउडर। तीखा वाला मिर्च पाउडर मैंने थोड़ा कम ही डाला हुआ है क्योंकि हरी मिर्च भी यूज़ की है। और साथ ही साथ धनिया पाउडर बिल्कुल थोड़ा डाला है और अभी एक टीस्पून के जितना यहाँ नमक डाल लिया है। बाद में हम चेक कर लेंगे। बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ जिससे कि बस एक खुशबू आ जाए। तो एक चौथाई चम्मच के जितना ही हमने यहाँ गरम मसाला डाला हुआ है। आँच को यहाँ धीमा रखा था क्योंकि यहाँ सूखे मसाले हमने डाले हुए हैं। और अब हम इसे मिक्स करेंगे जिससे कि हल्दी वगैरह का जो कलर है वो आ जाए सारी सब्जियों में। तो आँच को धीमा कर लीजिएगा, अदरवाइज ये जल सकता है। अच्छी तरह इसे मिक्स कीजिए जिससे कि सब्जियां साथ के साथ में भूनती भी रहें। तो जब ये अच्छे से भुनेंगी तो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर और टेस्ट भी आएगा हमारी तहरी में।
अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च है, जो कि मैंने हाफ़ टी स्पून यहाँ ली हुई है। ये सिर्फ कलर के लिए मैंने डाली है, इससे एक बढ़िया रंगत आएगी तहरी में और बाकी टेस्ट से इसका कोई ख़ास लेना देना नहीं है। अब एक बड़े साइज़ का टमाटर मोटा मोटा काट करके हम यहाँ पर डाल लेंगे। तो टमाटर अगर देसी टमाटर है तो बढ़िया, आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं टमाटर को, बहुत ही अच्छा कलर भी आएगा, साथ ही साथ में टेस्ट भी बहुत बढ़िया आएगा। अब जो चावल है वो हमने धो करके रखा हुआ था, तो चावल इसमें डाल देंगे। चावल को सोक वगैरह नहीं करना है, बस नॉर्मल जैसे हम वॉश करते हैं पानी से एक दो बार, बस वैसे ही कर लेना है। और ये नॉर्मल वाला यानी रेगुलर जो हम घर पर खाते हैं राइस, ये वही चावल है। चावल डालने के बाद में भी हम इसे अच्छी तरह से एक मिनट के लिए तो कम से कम भून ही लेंगे। तो देखिए अब आप देख पा रहे होंगे कि जो नीचे कुकर की तली में थोड़ा-थोड़ा मसाला और चावल वगैरह लगने लगा है। तो ये साइन होता है कि अब हमें पानी डाल देना चाहिए, क्योंकि वो जो नीचे हल्का हल्का सा लगा है लेकिन वो जला नहीं है, उससे जो हमारी तहरी में बहुत ही बढ़िया सौंधापन आता है। तो पानी डालने के बाद में इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब पानी यहाँ पर हमने जितना चावल लिया था उसका तीन से चार गुना हम लेंगे, यानी कि अगर आप एक गिलास चावल का बना रहे हैं तो आप कम से कम चार पाँच गिलास पानी तो आराम से ही डालिएगा। और फिर डिपेंड भी करता है कि आप तहरी कितनी गाढ़ी और पतली खाना पसंद करते हैं। वेट लॉस के लिए बना रहे हैं तो काफ़ी पतली ही बनाइएगा, अदरवाइज़ फिर इसे एकदम मीडियम कंसिस्टेंसी में रखिएगा जैसे मैंने रखा हुआ है, तो बहुत ही बेहतरीन स्वाद देती है। नमक बाद में मैंने थोड़ा और डाल दिया है। ढक्कन से बंद बंद कर देंगे। ढक्कन बंद करके अब हम यहाँ हाई फ्लेम पर बस तीन सीटी लगाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं लगाएंगे। जो राइस है यानी कि वो ओवर कुक नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं लगाएंगे कि पानी अलग रहे और चावल अलग रहे। तो तीन सीटी के बाद में गैस अच्छी तरह से निकल जाने दें, अपने आप ही गैस को निकलने दें, प्रेशर रिलीज होने दें कुकर का। और इसके बाद में देखिए एकदम कितनी बढ़िया कंसिस्टेंसी है, ना ही पानी है और ना ही ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, यानी चावल के जैसी भी नहीं है ये, एकदम बहुत ही परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अच्छी तरह से एक बार इसे हमने मिक्स कर लिया है। घी में बनाने की वजह से इतनी कमाल की खुशबू आ रही है और जो हमने घी में अदरक भूना था ना, उसका भी टेस्ट इसमें बहुत लाजवाब है। लास्ट में इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, ज़रूर डालें अगर उपलब्ध है, घर पर रखा है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा और फ्लेवर देगा हरा धनिया। बहुत ज़्यादा मत डालें, बस एक दो चम्मच के जितना इसे डाल दें और मिक्स कर दें। अब मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ कि ये कितनी बढ़िया है, यानी कि इसका जो टेक्सचर है वही आप देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। हल्की हल्की सर्दी है और गर्मा गर्म तहरी में घी डालकर मिल जाए तो कहने ही क्या। जाइए ज़रूर ट्राई कीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और।